मेरी भावी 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 के कमरे में अक्सर नहीं सोती थी अगर किसी रात भावी के कमरे में सोती थी तो वह अगली सुबा भावी रोती रोती बाहर निकलती एक दिन भावी सोई हुई थी तब ही मैं भावी के चुन्नी लेकर भावी के कमरे में चली गई और भावी के बिस्तर पर जाकर सो गई फिर जो नजारा मेरे सामने आया था वह देखकर मेरे होस उड़ गए क्योंकि मेरा भावी तो मेरे भावी के साथ मैंने अपने मा बाबा को कभी नहीं देखा था क्योंकि मेरे पैदा होने के तीन साल बाद वहां दोनों एक कार एक्सिडेंट में मारे गए थे इसलिए भावी को रोता देखकर हमेशा मेरा दिल तड़ब जाया करता था लेकिन मैं चाह कर भी कभी उनसे कुछ नहीं पोच सकती थी अक्सरी सुबा भावी को ऐसा हाल होता था कुछ समय पहले मैंने एक बार भावी से पोचा था कि आखिर भाव भावी की कमरे में सुबह सुबह बाहर आकर इतना रोती के हैं तो भावी ने कोई जवाब नहीं दिया और मुझे डान दी भावी जब भी उनके कमरे में से निकलती थी भावी का हुलियो बहुत ही अजीब सा होता था उनके बिखे रहे हुए बाल और उनके पुराने कपड़े एक अजीब सी मजबूरी सुन रहे होते या सिलसिला कुछ साल पहले ही सुरू हुआ था और जैसे जैसे समझ आ रहा था मेरे लिए सब कुछ अचंभित हो रहा था मेरे अंदर एक जुनों सा पैदा हो गया था मेरा भावी आखित मेरे भावी के साथ रात बर क्या करता है इस सवाल ने मुझे बैचाइन कर दिया था मैं सोलस साल की हो चुकी थी और आप बहुत ही अब बहुत अच्छे से में बाते इस तरह की समझने लगी थी भावी को रोता देखकर उनका चेहरा देखकर मुझे किसी मजबूरी की चेतावनी लगती थी लेकिन हैरत की बात यहा थी जब भावी अपने कमरे से निकलती थी तो वह रोज रो रही थी रोज रोती थी और जब भावी कमरे से निकलता था उनके चेहरे पर एक दिलकस मुस्कुराहत होती थी और वह कुछ ना कुछ गुन गुनाते रहते थे जैसे बहुत खुश है और भावी का हाल ऐसा होता था कि भाईया भावी के कमरे से निकलने के बाद दोबारा उनके सामने जाने से भी डरती थी वह उसको नास्ता भी मेरे हाथ से ही उनके कमरे में भेजवा आती थी खुद सारा वत किचन में खड़ी रहती थी आसू बहाती रहती थी या तो बातरूम में बंद हो जाती थी भावी की हालत देखकर मुझे बहुत तरसाता था मैं बारवी क्लास में पढ़ती थी और नास्ता देने के बाद अपने स्कूल के लिए मैं घर से निकल जाया करती थी लेकिन सारा वक्त मेरे दिमाग में भावी का ख्याल गोंता रहता था कभी किसी सुबह भाया परिसान या पहचान नहीं देखा था वो हमेशा ही बहुत खुश कष्ट एकदम अच्छे से बैठे रहते थे उनका चेहरा बहुत खुशी-कुशी दिखता था जबकि भावी को देखकर ऐसा लगता था कि किसी पर भी भावी को कुछ भी हो जाएगा अक्सर मैं नास्ता बनाते हुए भावी की सरीर को कपकपाते हुए देखा था अच्छी मेरे दिल चाहता था कि मैं भावी से पूछ लूँ भाई रात को उनके साथ ऐसा क्या करते है जो उनका इतना बुरा हाल हो जाता है मगर भाई के नाम पर ही भावी के चेहरे पर खौफ नजर आने लगता था भावी हर रात भाईया के कमरे में सोने के लिए नहीं जाती थी बलकि वह मेरे साथ ही सोती थी कभी कभी जवर्जस्ती भाया अपने साथ कमरे में ले जाते थे और भावी मना करने की कोशिस करती थी लेकिन भाया उनकी एक न सुनते थे भाया की आवाज में महबत की ऐसी चासनी खुली थी की सुनेने वाला भी हैरान रह जाएगा लेकिन मैं अच्छी तरह जानती थी भाया भावी को कमरे में से जाकर यकीनन उनके साथ कुछ गलत करते हैं किसी भी लड़की के लिए किसी लड़की को रोना तडपना देखना बहुत ही मुश्किल काम है और मेरा भी ऐसा ही था ना मैं पढ़ाई पर ध्यान दे पा रही थी और ना ही घर पर पूरत दिल लगा कि मेरा काम में दिल लगता था मेरा दिल चाहता था कि मैं किसी भी तरह अपने भावी को अपने भावी के कमरे में जाने ना दो लेकिन मैं किसी तरह भाई को तो मना लेती पर मैं करती क्या भाई तो मेरे सामने भावी के साथ बहुत ही महबत से पेसाते थी घर के महले के भी लोग मुझे इसकदर परिसान किया करते थी कि इंतिहां में बुरी तरह मैं फेल हो गई थी और भावी को रिजल्ट नहीं बताया लेकिन मेरे दोस्त हराम थी क्योंकि मैं पढ़ाई में बहुत अच्छी थी हर बार मुझे से पोचने लगी कि मेरा ध्यान कहां रहता है मैंने उसे भावी और भाई के बारे में बता दिया तुम्हारे भाई अंग्रेजी फिल्में तो नहीं देखें नहीं देखती हैं दिवानी ने अचानक से सवाल किया मैं बिलकुल से हलका साना रूकी और अक्का बक्का से उसे मैं देखने लगी फिल्म का भला क्या मक्सद है वह अलग निगाह से मुझे देख रही थी और मैं उनकी बात ना समझ पाई उसने बात बदल दी लेकिन मेरी सोई उनकी बात पर अटक गई थी मेरी सोई उनकी बात पर ही अटक गई थी आखिर सिवानी ने सवाल क्यों पूछा था मैं घर से वापस आ गई भाबी के चेरे का भाई रागाव अंकल बैठे हुए थे वह दुपार को हमारे घर आते थे भाबी के बचपन से ही उन्हें बहुत अच्छी दोस्त थी भाबी बताती थे कि वह दोनों बचपन में एक साथ रहते थे फिर रागाव अंकल अमेरिका चले गए और भाबी की साथी भाई से हो गई भाबी की साथी को सत्रा साल हो चुके थे और कुछ साल पहले साथ सब कुछ ठीक था या फिर मैं ही छोटी और ना समझ थी लेकिन कुछ साल में मुझे अच्छी तरह भाबी की हालत समझ आने लगी थी मैं जान गई थी कि मेरा भाई एक अच्छा आदमी नहीं है वह मेरी भावी को तकलीफ की वज़ा है और इसी बातनी मेरे दिल में अपने भाई के लिए दुस्मनी पैदा की थी रागा उंकल ने हमारी भावी को बहुत अच्छी दोस्त थी वह साल भर पहले ही इंडिया वापस आये थी और भावी से मिलने के लिए अक्सर आते रहती थी लेकिन भावी को मिलने के लिए अक्सर भाया मना करते थी उनको उनका आना जाना भाया को बिलकुल भी पसंद नहीं था रागाव अंकल के जाने के बाद भावी अक्सर मुझे कहती कि अगर तुम्हारे भाया को पता चला कि रागाव अंकल मिलने आते हैं तो वो बहुत बुरा होगा तब ही मैं भावी से कहती हूँ कि दिलासा देती हूँ कि भाई को कैसे पता चलेगा भाई सुबह काम पर जाते हैं और रात को ही आते हैं मुझे तो रागाव अंकल बहुत अच्छे लगते हैं वो हमेशा आते हैं और भावी का मूड अच्छा करके जाते हैं मेरे लिए भी बहुत से सामान लेकर आते हैं भाई की आमदनी इतनी कम थी कि अगर उसमें गुजर बसर भी मुस्किल से होता था रात में मैंने अपना और भावी का बिस्तर लगाया और भावी के साथ आखे बंद कर लिलेट गई थोड़ी देर में भावी मेरे कमरे में आये भावी मेरे साथ ही सोने के लिए लेटी हुई थी भावी ने उन्हें हाथ साथ चलने को कहा तो भावी ने दबी-दबी आवाज में इंकार कर दिया मने आखी नहीं खोली थी मैं सुनना चाहती थी कि भाया भावी से क्या कहेंगे चलना कसिस मैं तुम्हें बिल्कुल तंग नहीं करूँगा वादा भाई कर रहे थे आवाद मेरे कानों में पड़ी जिसने मुहब्बत की मिठास थी मुझे नहीं जाना तुम्हारे साथ तुम हमेशा ऐसे ही कहते हो भावी ने एक बार फिर इंकार किया तुम्हें सोचना चाहिए कि अब तुम्हारी बहाद जवान है वस्व सवाल करने लगी है लेकिन मैं तुम्हें इस बार से कोई फर्क नहीं पड़ता भावी ने धीमी लहजे में भावी को जवाद दिया भावी ने जवरजस्ती भावी को हाथ पकड़कर उठाया और अपने साथ लेकर चले गए मुझे अजीब सी घबराहट होने लगी थी भावी के साथ ना जाने क्या क्या करती है और सिवानी की अंग्रेजी फिल्म वाली बात भी मेरे दिमाग में अटक गई थी दो खंटे गुजर गए लेकिन भावी वापस नहीं आई मैं पानी पीने के लिए कमरे से निकल कर बावर्ची खाने किचन में गई भावी थोड़ी देर में मेरे पीछे चली आई मैंने एक कहरी से सांस ली भावी पर डाली जिनकी बाल बिखरी हुए थे जिस बात ने मुझे चौकाया वा भावी की कुर्टी का फटा हुआ आस्तिन था भावी को मेरी नजरों का एहसास हो गया था वा जल्दी से डुपटा को अच्छी तरह लपेट ली और मेदे सामने ही भावी ने सुबा सही सूट पहना था लेकिन फिर अचानक से भावी का सूट कैसे फट गया मुझे तो बहुत ही मुझे कुछ पोच रही थी मैं इतने रात को क्यो जाग रही हूँ मैं जूट का बहाना बनाई कि मैं भी उठकर पानी पीने आई थी भावी मेरे साथ वापस मेरी कमरे में चली गी सोने के लिए आखे बंद कर ली लेकिन मेरी भावी की सिसकियां की आवाजे आ रही थी मेरे दिल जा कर रहा था कि मैं उठकर अपने भावी को कसली दो और दिल में आए सारे सवाल को जवाब पर दो लेकिन मैं अपनी जगा खामोज बड़ी थी भाया सुबह सुबह ऐसे तयार होकर कमरे से निकलते थे जैसे कोई हीरो निकल रहा हूँ भाई के आमधनी कम थी लेकिन हमेसा भाई खुछ रहते और मुस्कुराते रहते काम पर हमेसा ऐसे तयार होकर जाते जैसे सेट के आमधनी से हो मैं कुछ उल्टा नहीं कहा करती थी अपने भाई पर डाली जिसमें मुझे आज ही भी नफरत महसूस हो रही थी भाई के आगे नास्ता रखकर मैं स्कूल चले गए सारा दिन स्कूल में मेरा दिमाग भावी के फटे हुवे सूट की तरफ था स्कूल से वापस घर मुझे रागाओ अंकल मिल गए थे मुझे देखते हैं उन्हें ने मुझे अपने गाड़ी पर बैठा लिया मैं बिना सोचे उनसे उनके गाड़ी पर बैठ गी रागाओ अंकल ने गवर से मेरी तरफ देखा और कहने लगे कि मुझे बताओ तुम्ही कुछ परिसानी है क्या तो इतनी खोई-खोई सी क्यों रहती हूँ मैं इस कदर जजबाती से हो चुकी थी कि मैं अपने रागाओ अंकल को सारी बात कह दी मेरी बात सुनकर कहा रागाओ अंकल ने कहने लगे कि अगर तुम्ही अंदाजा है कि मेरा भाई एक अच्छा आदमी नहीं है तुम अपने भाईबी को अपने भाई से आधाज आजादी क्यों नहीं दिलवा देती कब तक तुम दोनों इनके जुल्म की चक्की से पीशते रहोगे रागाव अंकल ने बहुत ही फिक्रमंदी से मुझे एडवाईज दी जिसे सुनकर मेरे होस उड़ गए मेरे भाई को छोड़ने के बारे में सोच भी नहीं सकती थी भाई के मेरे साथ कभी उची आवाज में मैंने बात तक भी नहीं की थी फिर मैं भाई को जालिम कैसे का दो मैं तो यह भी नहीं जानती थी कि बंदरवाजा के पीछे भाई और भावी के बीच क्या होता है रागाव अंकल की बाते सुनकर मैं सोच के समंदर में डूप चुकी थी बहुत सोचने के बाद भी मुझे भाई की कोई ऐसी बात याद आई थी जिसमें मैं उन्हें जालिम करा दे दी जालिम भावी की लेकिन भावी की तडब और आशु भाई को जालिम साबित करते थे रागाव अंकल मुझे स्कूल से लेकर घर आये और खुद भी अंदर आकर भावी हम दोनों को देख कर खुस होई ग्रहस्ती हमारे लिए फोरण खाना लगा दिया गया मैं बहुत जादा ठक गई थी इसलिए सोने के लिए अपने कमरे में आ गई और रागाव अंकल भावी के पास बैठे रहे मुझे नीद आ रही थी मैं सारा वक्त रागाव अंकल की बात को सोचती रही भावी को सारे भाई के कमरे में ना जाने दी तीन दिन गुजर चुके थे और पुछले तीन दिन में भावी मेरे साथ ही कमरे में सो रही थी भावी जब मेरे पास रहती है पिल्कुल अच्छी और बेफिक्र रहती है भाई का रवाय तो हमेशा जैसा ही रहता था जिस दिन वह भाई अपने ही कमड़े में ले जाते भाई उस दिन वह रोजाना से ज़्यादा दुखी मैसूस होती चौते दिन भाई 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 को फिर अपने कमड़े में ले गए थी और मैं सारी रात बेचैन से करवटे बदलती रही भावी जब सुबह भाई के कमरे से निकलती तो यह ठीक तरह से चलना चल भी नहीं पा रही थी और वह एक पैर जमीन पर घसीड घसीड कर बड़ी मुश्किल से चल रही थी मैंने भावी से पोछा कि भावी अभी तुम्हारे भावी अभी तुम्हारे पैर्ड में क्या हुआ है तो कहने लेगी छोटी-छोटी बातों पर ध्यार ना दिया करो दिमाख लगा कर पढ़ाई करो और दिल लगा कर रिजल दल चलाओ आया तुम्हें समझने तुम्हारा भावी उसका जिम्मेदार भी मुझे ही समझेगा भावी की आँकों से टिप-टिप आशू गिनने लगे और भावी के लिए नास्ता बनाने चले गे उसके बाद दुबारा किचन से बाहर ना आई मैं भाबी को कश्ट देने की बाद भाया के पास गई उन्हें नास्तर दिया तो भाया मुझे मेरी पढ़ाई के बारे में पूछने लगे भाया के लहजे में इतना सहर था कि मैं भाया की इस दोगली तबिया पर हैरान रह गई भाया किसी तरह भी सक्त जाली नजर नहीं आते थे बलकि भाबी की हालत चेक कर भाया की जुल्मी की दास्तान सुनाते थे मैं भाया को नास्तर दे दी और तो भाई मुझकुराते हुए मेरी पढ़ाई के बारे में मैंने भाई से कहा कि मुझे भावी की बगार नेन नहीं आती है भावी भावी को रात को अपने कमरे में ना बुलाया करें मेरी बात सुनकर भाया मुस्कराने लगे कहने लगे कि तो मैं कभी कभी तुम्हारी भावी को अपने पाद बुलाता हूँ मेरा भी तुम्हारे भावी के पर हक है और मैं भी तो उसे बहुत महबत करता हूँ भाया की बात सुनकर मेरा खून खौल उठा था क्योंकि उनकी महबत के नजारे भी आए एक दिन देखा करती थी लेकिन भाया ने कुछ बोलने से बारे में सोच भी नहीं सकती थी इसलिए खामुसे सी स्कूल के लिए चली गए स्कूल के टीचर पढ़ाते हुए हमें समझा रहे थे कि कभी भी पूरा सच जाने बेगार कोई फैसला नहीं लेना चाहिए आधा सच हमेशा बहुत खतरनाक होता है जो इनसान को बरबाद करके रख देता है टीचर की बात ने मेरे दिमाग में एक और खिचड़ी पका दी थी मैं सोच ली थी कि मैं अब भाईया का पूरा सच जान कर ही रहूंगी और फिर अपने भावी को भाई से आजादी दिलवा दूँगी रागा वंकल ने मुझसे वादा किया था कि वा हर वक्त मेरी मदद करेंगे तैयार रहेंगी मेरी भावी बिलकुल मेरी जैसी ही थी मैं उम्र में सोला साल की थी लेकिन सरीर में लंबाई में बिलकुल अपनी भावी की तरह थी अगली रात मैंने खुद ही अपने भावी को नीन की दवा दे कर सुला दिया और खुद अपने भावी के चुन्नी ओड़कर भावी के कमरे में चली गई भावी चुन्नी ओड़कर भावी के कमरे में जाया करती थी यह कमरे में एक छोटा सा वल्ब जल रहा था भावी अन्हेरिक की वज़े से मुझे भावी बैट गये थे और कहने लगे मेरी खुश नसीबी आज तुम चल कर मेरे पास कमरे में आ गई हो बहुत ही खुशी से कहते हुए मेरे अजीब करीब आज मुझे कंदों से पकड़ कर अपने बराबर बिठा दिया भाई के बराबर में बैटा मेरे जरीर काप रहा था मैं नहीं जानती थी कि उसके आगे मेरे साथ क्या होने वाला था लेकिन आज मैं पूरा सत जानना चाहती थी भाई बहुत महबत से कहने लगे छोटी जवान हो रही है या कहकर तो मुझे इस कदर दूर हो गई हो कि मुझे जबर जस्ती तुझे अपने कमरे में बुलाना पड़ता है मेरा भी तो तुझ पर हक है मैं मानता हूँ कि हमारी बहन जवान हो रही है लेकिन वह इतनी छोटी भी नहीं है कि उसे यह सब समझना हो भाई भावी एक कमरे में एक साथ रहते हैं तो सारा दिन काम करके ठक जाती है चल अब सुकून से मेरे साथ सोजा मैं तुझे अपने करीब देखकर खुस हो जाता हूँ भाई के अंधेरी की वज़े से मेरा चेरा नजर नहीं आ रहा था और भाई ने खुद ही मुझे अपने तक्ये पर लिटा दिया अपने आमदनी को कुछ हिस्सा उन्होंने जमा कर दिया था जिसमें वह मेरी साथ ही करेंगी उसके बाद जो कुछ भाई ने कहा वह सुनकर मेरे होस उड़ गए थे मैं जानता हूँ कि रागाव अंकल ने एक बार फिर हमारे घर का रास्ता देख लिया है लेकिन ससी मैं तुम्हें बता दे रहा हूँ कि वह इंसान ठीक नहीं है और ना ही उसकी नियत अच्छी है पहले भी एक बार तुम्हें बर्बाद करने कि उसने कोशिस वह कर चुका है और अब तुम्हारे घर पर जवान बहन भी है इसलिए वह आईमियत का दामन थाम ले कि भाई को कभी तक मालूम नहीं था कि वह मैं भाबी नहीं बलके उनकी बहन हूँ भाई बहुत आहिस्ता से मेरे बालो को हाथ फेर रहे थे और कुछी देर बाद भाई को नीन लग गई काफी देर तक मैं एकदम सीधे भाई के पास लेटी रही लेकिन भाई तो कुछ बहुत गहरी नीन में सो चुके थे अगली सुबह रोजाना की तरह मैं उनका चेरा ऐसे था जैसे भाई के साथ रात गुजाने के लिए बाद हुआ करता था मैं खामोसे से भाई का जायजा ले रही थी लेकिन मुझे भाई का रवाया में कोई बदलाव नजर नहीं आ रहा था स्कुल से वापस लोटी तो घर के बाहर ही रागाव अंकल की गाड़ी खड़ी हुई थी मैं हमेशा दूर से सलाम करके उनके घर में आती थी लेकिन आज मैं चारों की तरफ दबे पाउं घर में घुसाई भाबी और रागाव अंकल मेरे कमरे में एक साथ बाते बैठके बाते कर रहे थे उन्हीं मेरी मौज़ोदिकी का एहसास नहीं था जो कुछ मैंने अपने कानों से सुना वह सुनकर मेरे होस उड़ गए मैं सोच रही थी कि वह जब सच जिसे जानने के लिए मैं बेताब हो रही थी किस कदर भायानक है भाबी रागाव अंकल से हसकर कह रही थी कि मैं अपनी नंदे के लिए मैं उसके भाई के खिलाब पूरी तरह नफरत का बीज बोट गी हूँ और अब वह दिन दोर नहीं है जब मेरी नद अपने भाई के खिलाब खड़ी हो जाएगी वह जब अरजस्ती मुझे अपने साथ इस सिस्थे से बान कर रखी हुई है लेकिन अब मैं अजादी चाहती हूँ वह मुझे पमरे में लेकर जाता है और मुझे से बाते करते करते ही सुझाता है लेकिन जैसे ही मैं बाहर निकलती हूँ तो मैं अपना हुलिया खुद में खराब कर लेती हूँ मैं छोटी के दिल में यह बात अच्छी तरह बिठा दी हूँ कि उसका भाई जुल्म करता है एक दिन तो मैं खुद ही अपने सूद का आस्तिं का तक फार डाला मैं चाहती थे कि जब मैं उसे आजादी की बात करूँ तो मेरी नंद मेरी डाल बन जाए और मुझे अपनी नंद को छोड़ कर उसके गर से जा निकलना पड़े छोटी तो दुनिया में मेरी मौज़ोदगी और अपने भाई के जुल्म की दास्तान सुना देगी और मैं छोटी को लेकर तुम्हारे जिन्दे की में सामिल हो जाओंगी रागाव अंकल हसते कहने लगी कि हाँ मैं छोटी को पिया कह दिया हो कि जब भी मेरी मदद पड़े जरूरत होगी मैं चला आउंगा तब ही रागाव अंकल ने कहने लगी कि पहले कि तरह तुम मेरे साथ बेवफाई न करना एक बार पहले भी तुम मुझे बीच रास्ते में छोड़कर चले गए थे उसे वक्त मेरे पती ने मुझे माफ कर दिया कि अपना लिया था अपना लिया था उसके बाद रागाव अंकल ने मेरे भाबी का हाथ पकड़ कर कहने लगी कि मैं बहुत मजबूरी में तुम्हारा साथ छोड़ा था क्योंकि मेरे घरवाले इस बात से बिलकुल खिलाब थे कि मैं एक साधी सुधा औरत से रिस्ता करूँ लेकिन अब मुझे रोकने वाला कोई नहीं है मेरा मैं पूरा दिल से मैं तुम्हें अपनाऊंगा और तुम्हारी नंद को अब अच्छे दामों पे अमेरिका में भेज देंगे बस छोटी से किसी तरह या सच पता ना चले और उसका हम अच्छे से जालिम नहीं बलकि हम उसे जालिम साबित करना चाते थे एक छोटी से हम दोनों के एक करवा सकती है भाबी के रागाव अंकल नो अंकल ने यकीन दिला दिया था कि जब यह वैसे ही होगा जैसे उन दोनों नों सोचा था वा खुद हस्ते हस्ते ठक चुकी थी और मेरी कदमों तले जमीन निकल गई थी भाबी मेरी सिर्फ मुझे ही नहीं बलकि मेरे भाई को पूरी तरह धोका दे रही थी और वह मेरे भाई के घर में बैटकर एक दूसरे आर्मी के साथ मिली हुई थी और नए रिष्टे की बाते कर रही थी भाई मुझे भाई की बात याद आ गई थी रागाव अंकल ने पहली बार ही हमारा घर उजाडने की कोशित की थी बहुत कुछ जान चुकी थी इसलिए कमरे के अंदर दाखिल हो गई देखकर भाई और रागाव अंकल चौक गए लेकिन थोड़ी देर में उन्हें अपने आपको काबू पा लिया रागाव अंकल ने मेरी तरफ चौकलेट बढ़ाई में चौकलेट पकड़ने के बज़ाए भावी की सकले देखी और सक्त लहजे में भावी से पूझा कि आपको मुझे बताना पड़ेगा आखिर आपकी भाई से क्या मामला है भावी जान चुकी थी कि वह उनके जूट का पोल खुल चुका है इसलिए बिना कुछ ही बोले भावी ने मुझे सारा सत्थ बता दिया भावी साधी से पहले रागाव अंकल से महबबत कर दी थी और भावी के दिल में रागाव अंकल की महबबत कर रंग बस गया था भावी के घर वाले ने भी भावी के लिए कोई पसंद कर लिया था भावी जवान और खुबसूरत थी जबकि भाई उम्र में नव साल बड़े थे और भाई साहब साली सकल सूरत के थे मालिक ने रागाउ निए रागाउ अंकल हैंसम से भावी के लिए भाई का इस्टर घर prior के मर्जिते हुआ था भावी ने उपर अपने घर वालों की जबर्जस्टी पर भाई से साधिक कर ले थी लेकिन वह अभी भाई को दिल से अपना नहीं पाई थी जबर जस्ती का या रिस्तत भावी के लिए किसी बोज की तरह था लेकिन अभावी इस रिस्ते को किसी तरह चला रही थी कि तब भावी के साधी मेरे भाई से हो गई थी मेरे समझ में नहीं आ रहा था अब मैं करूं क्या मैं एक दिन भाईया से सारी बात बता दी लेकिन वो मानेने को तयार ही नहीं थे उन्होंने मेरे बात पर भरोसा किया वो आफिश जाने के लिए तयार हो गए और वो घर पर ही छुब गए दोपहर में राघाव अंकल जब घर पे आये आ गए ते तब ही भावी की सच्चाई उनके सामने आ गई थी और भावी को छोड़ दिया मेरी भी साधी भावी ने साधी करा दी थी धन्यवाद अगर यह कहाने अच्छी लगी हो न तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले और बेल आइगन को प्रिस करने ताकि मैं ऐसे स्टोरी आप तक पहुंचाती रहूं धन्यवाद